हमें लिया ह्टाना hundred favorite टॉमेटो चिकट करी बनाने के लिए हमने लिया है need जिसको हमने उसे वॉश कर लिया है कि यसको ने प्याज लिया हैं हो और चार टामार्टच लिया है हमने इसको हम ऐसे ही यूज़ करेंगे मसालों के लिए हमने लिया है हरी मिर्च अद्रक लसुन का पेस्ट चिकिन मसाला पॉर्डर लाल मिर्च पॉर्डर हल्दी पॉर्डर नमक स्वादनुसार चीनी थोड़ा सा जीरा और कुछ खड़े गरम मसाले सबसे पहले ग्यास अन करेंगे फिर उसके उपर कुकर रखते हम फिर उसमें हम थोड़ा सा सरसू का तेल डालेंगे तेल के गरम होते ही हम उसमें जीरा डाल लेते हैं उसके बाद उसमें हम गरम मसाला डाल देंगे दो-तीन मिनिट हम इसे ऐसी छोड़ देंगे थोड़ी सी ये क्रैकल हो जाए अब इसमें हम हरी मिर्च डाल लेते हैं प्याज डाल लेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए प्याज के ब्राउन होते ही हम उसमें अद्रक लेसन का पेज डाल लेते हैं लगबग दो चंबल डाला है हमने मिक्स कर लीजिए अच्छी तरह फिर इसमें हम चिकन डाल लेते हैं फिर इसको हम दो-तीम मिनट हाई फ्लेम में ऐसे ही फ्राई करेंगे अब इसमें हम हल्दी पॉर्डर डालेंगे लाल मिच पॉर्डर डालेंगे चिकन मसाला डालेंगे और थोड़ी से चीनी डाल देते हैं नमक हमने स्वादा नुसार डाला है इसके बाद हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और दो-तीन मिनट ऐसी फ्राई करेंगे हम अब अलग टमाटर में हम ऐसे ही एक फोक की साहता से उसमें होल करते जाएंगे देखिए इस तरह ऐसे ही हम सारे टमाटरों में होल करते जाएंगे चिकेन हमारी अच्छी तरह फ्राई हो चुकी है अब इसमें हम चारू टमाटरों को डाल देंगे ऐसे ही फिर उसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं अब इसमें हम एक कप पानी डाल देते हैं आप चाहे तो पानी नहीं भी यूज कर सकते हैं क्योंकि ये टमाटर खुद पक कर एक ग्रेवी की रूप में तयार हो जाएंगी फिर हम कूकर का ढकन लगा देते हैं और इसे लो फ्लेम में कम से कम 20 मिनट तक हम पकाएंगे आप चाहे तो इसे मीडियम फ्लेम में तीन सीटी लगा कर इसे बन कर दे 20 मिनट वाद हम देखते हैं कि चिकन तियार हो चुका है और टमाटर है जो वो लगभग पक चुके हैं और उसे हम ऐसे स्पून की साहता से उसे मैस कर लेते हैं ये देखे इस तरह फिर इसमें हम एक चमच घी डाल देते हैं ये ऑप्शनल है और ऐसे ही एक दो मिनट के लिए हम इसका धकन लगा देते हैं फिर इसे एक सर्विंग दिस में निकाल लेंगे हम इसे अब स्टीम राइस पुलाव रोटी चपाती के साथ या पराठा के साथ गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं